Bageshwar Maharaj dhirendra shastri जब राजधानी पटना में उतरते हैं, जब वहां पर एयरपोर्ट से बाहर निकलते हैं, तब उसके बाद बागेश्वर महाराज को बिहारी संस्कृति को देखने का अवसर मिलता है। वो अपने Facebook पर आकर लिखते हैं कि बागेश्वर सरकार अभिभूत है बिहार के लोगों का स्वागत देखकर, बिहारी संस्कृति देखकर, बिहार की संस्कृति में स्वागत और सत्कार देखकर। बागेश्वर महाराज एक वीडियो जारी करते हैं। वीडियो जारी करके कहते हैं कि बिहार के पागलों तुम कैसे हो, और उसके बाद बताते हैं कि तुम सब अपने परिवार के साथ हमसे मिलने आ रहे हो ना। बागेश्वर महाराज कहते हैं कि हर कोई हमसे अपने पूरे परिवार के साथ मिलने आएगा, वहां पर हनुमंत कथा में रस बरसेगा और पूरा परिवार एक साथ बैठकर हनुमान कथा सुनेगा। आगे बाबा बागेश्वर महाराज के पटना आगमन से लेकर के अब तक क्या कुछ हुआ है, सबके बारे में एक एक कहानी बताएंगे। एक एक कहानी बताएंगे कि एयरपोर्ट पर बागेश्वर महाराज जब आते हैं उसके बाद वे क्या कहते हैं। बाकी हम नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। यह video dream palace marriage hall के द्वारा प्रायोजित है। अगर पटना में आपको शादी, सालगिरह, रोका, एंगेजमेंट, बर्थडे पार्टी या किसी भी अवसर पर कोई खास आयोजन करवाना है तो आप ड्रीम पैलेस में बुकिंग करवाइए। सबसे खास बात है कि अगर ड्रीम पैलेस में आप बुकिंग करवाएंगे तो आपको सिर्फ खाने के प्लेट का पैसा देना होगा, जो कि बा-, बाकी हॉल का किराया बिल्कुल मुफ्त होगा। जो ड्रीम पैलेस मैरिज हॉल है वो सगुना मोड़ पर हाईटेक हॉस्पिटल के पास स्थित है। अधिक जानकारी के लिए एक नंबर आपको दिख रहा होगा, उस पर कॉल कीजिए, बातचीत कीजिए, आपको सारी जानकारी वहां से मिल जाएगी। अब वापस आते हैं इस खबर पर। सबसे पहले बागेश्वर महाराज यहां पर कई सारी तस्वीरों को डालकर लिखते हैं कि भव्य दिव्य स्वागत अभिनंदन, बिहार में पूज्य सरकार का अभूतपूर्व स्वागत। bageshwar dham sarkar, जो बागेश्वर धाम है उसका ऑफिशियल Facebook पेज है, यहां पर वेरीफाइड का आप निशान भी देख रहे होंगे। इसके आगे लिखा जाता है कि बिहार और बिहारी संस्कृति से अभिभूत पूज्य सरकार, मतलब कि dhirendra shastri बागेश्वर महाराज बिहारी संस्कृति को देखकर, वहां पर स्वागत सत्कार देखकर अभिभूत हैं, खुश हैं, वो गदगद हैं कि बिहार में उनके भक्तों ने इतना जोरदार उनका स्वागत किया और इस तरीके से स्वागत किया। इसके बाद बागेश्वर महाराज का एक वीडियो आता है। वीडियो में वो कहते हैं कि बिहार के पागलों तुम सब कैसे हो। सबसे पहली बात कि जो dhirendra shastri बागेश्वर महाराज पागलों शब्द का उपयोग करते हैं वो किसी को नीचा दिखाने के लिए नहीं करते हैं। अब होता क्या है कि भगवान के भक्तों को एक आम बोलचाल की भाषा में कहा जाता है कि राम के दीवाने, राम के पागल, कृष्ण के पागल। इसी भाषा में वो कहते हैं कि बागेश्वर धाम के पागलों, बिहार के पागलों या मेरे पागलों। और ऐसे ही वो एक अपने, अपने कहिए कि अपने भक्तों से संपर्क बनाते हुए उनसे प्यार दिखाते हुए कहते हैं कि बिहार के पागलों तुम कैसे हो, तुम सब हमसे मिलने पटना के नौबतपुर में आओगे ना। इसके बाद वो कहते हैं कि पूरे परिवार के साथ नौबतपुर में मिलने आओ। वो कहते हैं कि अब तेरह तारीख से लेकर सत्रह तारीख तक बिहार के इसी नौबतपुर में हम रहेंगे, हनुमंत कथा का रस बरसेगा, पूरे परिवार के साथ आकर हनुमान कथा सुनो। बागेश्वर महाराज जब एयरपोर्ट पर आते हैं तब एयरपोर्ट पर उनका भव्य स्वागत होता है। सांसद मंत्री वहां पर लाइन लगाकर खड़े रहते हैं बागेश्वर महाराज dhirendra shashtri के स्वागत में। वहां से dhirendra shashtri तरेतपाली मठ जो कथा जहां पर होना है वहां के लिए रवाना होते हैं। वहां पर तरेतपाली मठ में अब लगभग पांच दिन तक dhirendra shashtri कथा कहेंगे और आखिरी दिन हवन यज्ञ के साथ इसकी समाप्ति होगी। तमाम खबरों के लिए आप Janta Junction के साथ बने रहिएगा। तमाम खबर हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। आपकी प्रतिक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।